नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर पुलिस वाले के पास में अगर कोई इंफॉर्मेशन मिलती है कि कॉग्निजेबल ऑफेंस एक पर्टिकुलर प्लेस के ऊपर कमिट किया गया है, तो क्या इसको हम बोल सकते हैं कि पुलिस वालों ने अगर FIR दर्ज नहीं करी है, उस इंफॉर्मेशन को गैदर करने के बाद में पुलिस वालों ने क्या करा कि उस जगह पे, उस पॉइंट ऑफ टाइम पे जब पुलिस वालों को कॉग्निजेबल ऑफेंस के बारे में पता लगा, FIR दर्ज नहीं करी, वो चले गए अपना स्पॉट के ऊपर, लोगों से पूछताछी करी, कंसल्टेशन करी और यहां पे पुलिस वालों से और लोगों से डिस्कशन किया कि ऐसा हुआ था, अच्छा ऐसा हुआ था तो क्या हुआ था, अच्छा आपने किस किस को देखा। ये सारी बातें डिस्कस करने के बाद में पुलिस वाले आए और अपना पुलिस स्टेशन के अंदर बैठे और उसके बाद अपने मन से जो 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 उनसे डिस्कशन हुआ, लोगों से डिस्कशन हुआ, उन फैक्ट्स के बेसिस पे, उन चीजों के बेसिस पे, उन डिस्कशंस के बेसिस के ऊपर अपनी FIR रिकॉर्ड करी गई पुलिस ऑफिसर के द्वारा। तो क्वेश्चन यहां पे आता है, क्या इसको FIR बोला जाएगा या नहीं बोला जाएगा? FIR का मतलब क्या होता है? FIR का मतलब होता है फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट, कि जब सबसे पहली बार पुलिस ऑफिसर को जो जो बातों के बारे में पता लगा, बस उन्हीं बातों के आधार पे FIR रिकॉर्ड करी जाती है। अब इसके बाद में भाई आपने तो पूरी कहानी समझ ली, आपने तो सारे लोगों से डिस्कशन किया, लोगों से पूछताछी करी, सारी जगह पे कंसल्टेशन करा, डिस्कशन किया, उसके बाद में आपके दिमाग में एज अ पुलिस ऑफिसर आपके दिमाग में बात इतनी सी थी और आपके दिमाग में बहुत सारी बातें और आ गई हैं, तो उसी का बेसिस रिजल्ट क्या निकलेगा आपकी FIR के अंदर निकलेगा कि आपको पता कुछ और लगा सबसे पहली पहली बार, लेकिन उसके बाद में आपने और खिचड़ी पका दी, उसके बाद आप FIR दर्ज कर रहे हो, तो फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट तो रह ही नहीं जाएगी, उसको हम FIR का नाम तो बिल्कुल भी नहीं देंगे। हालांकि पुलिस वालों ने जो ये जांच पड़ताल करी है अपनी जगह ठीक है, हम इसको बोल सकते हैं हाँ बिल्कुल ठीक है, लेकिन एक इसका तौर तरीका है, इसका कानून का अपना प्रोसीजर है। अगर मैं आपको क्लियर शब्दों में बताऊंगा कि FIR किसे बोलते हैं, FIR बोलते हैं कि जब पुलिस वालों को सबसे पहली बार जिस व्यक्ति से इंफॉर्मेशन मिली है, इंफो मिली है, उस आधार पे अपनी FIR रिकॉर्ड करी जाती है। उसके बाद पुलिस वाले क्या करते हैं, अपनी अप्रोप्रिएट इन्वेस्टिगेशन करना शुरू करते हैं कि हमें एक अपराध के बारे में पता लगा और वो अपराध कमिट हुआ है, हम मर्डर स्पॉट पे अब जा रहे हैं, ठीक है। मर्डर स्पॉट पे जाने के बाद में मर्डर की अगर FIR दर्ज हुई है, ऑब्वियस सी बात है कॉग्निजेबल ऑफेंस के लिए FIR दर्ज होती है, ये तो आप सभी लोगों को पता होना चाहिए। अगर आप एडवोकेट हो, लॉयर हो, लॉ स्टूडेंट हो, अगर आप फर्स्ट ईयर के लॉ स्टूडेंट हो, उनका मैं एक्सेप्शन रख सकता हूं, बट ये बात आपको पता होनी चाहिए कि फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट दर्ज करी जाती है कॉग्निजेबल ऑफेंस अगर कमिट होता है उन्हीं पर्टिकुलर अपराधों के लिए। फिर पुलिस वाले इन्वेस्टिगेशन करना शुरू करते हैं, फिर लोगों से अपना डिस्कशन करते हैं, अपने फैक्ट्स इकट्ठे करते हैं, लोगों की अपनी स्टेटमेंट्स रिकॉर्ड करते हैं।
रिकॉर्ड करने के बाद में फिर और सबूत इकट्ठे करते हैं। फिर इसके बाद पुलिस वाले अपनी इन्वेस्टिगेशन पूरी करने के बाद चार्जशीट प्रिपेयर करते हैं। चार्जशीट प्रिपेयर करने के बाद वो मैजिस्ट्रेट साहब के पास जाती हैं। मैजिस्ट्रेट साहब चार्जशीट के आधार पे अपना पढ़ते हैं, ये चीजों को गैदर करते हैं, मैजिस्ट्रेट अपने आप को सेटिस्फाई करते हैं कि एक्चुअल में पुलिस के द्वारा जो इन्वेस्टिगेशन करी गई है उसमें दम है या नहीं है। तो अगर दम निकलता है तो मैजिस्ट्रेट फिर क्या करते हैं, कॉग्निजेंस लेते हैं। कॉग्निजेंस लेने के बाद में मैजिस्ट्रेट साहब क्या करते हैं, अपनी इंक्वायरी कंडक्ट करते हैं। फिर पुलिस का रोल अपना खत्म हो जाता है यहाँ पे, ठीक है, इंक्वायरी कंडक्ट करते हैं। अब इंक्वायरी में यह चीज पहचानते हैं कि एक्चुअल में अपराध बनता भी है या नहीं भी बनता है। अगर अपराध बनता है तो यहां पे मैजिस्ट्रेट साहब फिर एक्यूज को एक मौका देते हैं कि भाई अभी मेरे सामने कन्फेशन तुम्हें कन्फेस करना है तो कर दो, ठीक है, कन्फेस करना है तो कर दो। अगर एक्यूज बोलता है कि नहीं जज साहब मुझे कन्फेशन नहीं करना, then यहां पे अपना चार्ज फ्रेम करा जाता है। चार्ज फ्रेम करने के बाद में मैजिस्ट्रेट साहब क्या करते हैं, अपना ट्रायल कंडक्ट करते हैं। फिर सबसे पहले प्रोसिक्यूशन को मौका दिया जाता है कि प्रोसिक्यूशन अपने एविडेंसेस लेकर आई है। फिर जो प्रोसिक्यूशन अपने एविडेंसेस लेके आते हैं, then defence council अपना उनको एग्जामिनेशन करते हैं, ठीक है, क्रॉस एग्जामिन करते हैं। फिर उसके बाद जब क्रॉस एग्जामिनेशन और सब प्रोसिक्यूशन एविडेंसेस अपने खत्म हो जाते हैं, प्रोसिक्यूशन विटनेस अपने पूरे हो जाते हैं, उसके बाद डिफेंस काउंसिल को मौका दिया जाता है कि डिफेंस आप अब अपने विटनेस लेके आओ। फिर उसका क्रॉस एग्जामिनेशन प्रोसिक्यूशन काउंसिल के द्वारा किया जाता है, जिसको बोलते हैं पब्लिक प्रोसिक्यूटर, क्योंकि कॉग्निजेबल अपराध है ना, स्टेट के अगेंस्ट अपराध है ना, ठीक है, तो स्टेट के अगेंस्ट में प्रोसिक्यूशन किसके द्वारा अपना केस कंटेस्ट किया जाता है, पब्लिक प्रोसिक्यूटर के द्वारा, ठीक है जी। फिर डिफेंस काउंसिल अपने विटनेस लेकर आते हैं, उनका क्रॉस एग्जामिनेशन पब्लिक प्रोसिक्यूटर साहब करते हैं। जब ये दोनों के बात अपनी खत्म हो जाती है, फिर फाइनल स्टेज आती है आर्ग्यूमेंट की, आर्ग्यूमेंट करी जाती है। फिर यहाँ पे फाइनल आर्ग्यूमेंट्स होती है, ठीक है, केस को कंक्लूड करने में। फिर मैजिस्ट्रेट साहब जो होते हैं वो दोनों की बातें समझ जाते हैं कि एक्चुअल में मुद्दे की बात क्या है, प्रोसिक्यूशन का क्या केस है, डिफेंस काउंसिल का क्या केस है, जिसमें ज्यादा वेटेज होती है उसके बेसिस में जो अपना ट्रायल कोर्ट साहब है वो अपना जजमेंट सुना देते हैं। अब जजमेंट से एक पार्टी खुश होगी, एक पार्टी खुश नहीं होगी। फिर जाया जाता है अपील के अंदर। अपील के अंदर भी सेम अपना मैटर को अप्रिशिएट किया जाता है, वेटेज देखी जाती है कि क्या लूप होल्स है एक्चुअल में, यहाँ पे ट्रायल कोर्ट के द्वारा अप्रिशिएट ढंग से एविडेंस करे गए हैं नहीं करे गए हैं, उसी के बेसिस पे जो अपीलेट कोर्ट है वो डिसाइड करते हैं कि हाँ जो ट्रायल कोर्ट के द्वारा कन्विक्शन पास करी गई, जजमेंट सुनाया गया है, उनको क्वैश करा जाए, रिवर्स करा जाए या ना करा जाए। ये कानून की प्रक्रिया है, ठीक है। बट कानून की प्रक्रिया को अपना पुलिस वालों ने खेल बना के रख दिया है। कैसे कि यहाँ पे honourable supreme court of India के सामने एक मैटर आया था जिसका डिस्कशन मैंने एक अपनी प्रीवियस वीडियो के अंदर करा है, और उसी के अंदर यहाँ पे बात हुई थी कि पुलिस वाले साहब अपना चेयर पे बैठे हुए थे, उनके पास एक कॉग्निजेबल ऑफेंस की इंफॉर्मेशन पता लगी, उन्होंने कहा चलो घूम के आते हैं।
वो घूम के आए, लोगों से आराम से पूछताछ कर रहे हैं कि अच्छा भैया तुमने क्या देखा, तुमने क्या देखा, तुमने क्या सुना, अच्छा जब मर्डर हो रहा था तुम लोग कहां खड़े थे, तुमने किसको देखा और कौन से हथियार का इस्तेमाल करा गया। ये सारी जानकारी लेने के बाद आराम से अपना पुलिस थाने में आए और अपनी FIR दर्ज करी। अब क्वेश्चन की बात यह आती है, क्या FIR होगी क्या? No, it is not FIR। इसको FIR का दर्जा नहीं दिया जाएगा। Honourable Supreme Court of India ने बोला है it amounts to a statement recorded during the investigation and it is hit by section 162 of CrPC। इसको FIR नहीं बोलेंगे, इसको हम इसको बोलेंगे स्टेटमेंट, जो कि पुलिस वाले अपना स्टेटमेंट रिकॉर्ड करते हैं ना, जहां पे मैंने ये बताया था कि जब पुलिस वाले अपनी इन्वेस्टिगेशन कर रहे होंगे तो फैक्ट्स एंड स्टेटमेंट अपना गैदर करेंगे, लोगों से पूछा-ताछी करेंगे, लोगों की स्टेटमेंट रिकॉर्ड करवाएंगे। ये वो वाली स्टेटमेंट है और ये वो वाली स्टेटमेंट इसको क्या बोला जाता है, 162 ऑफ CrPC। अब आपकी एक जिम्मेदारी है, कमेंट बॉक्स के अंदर आप लोग बताइएगा ये 162 CrPC हमारा भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता के अंदर कौन सा सेक्शन है। ये आप लोगों की जिम्मेदारी है। एक होमवर्क आपको मैं दे रहा हूं कि चेक करके मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर सभी लोग बताएंगे जो जो वीडियो ये वाली देख रहे हैं, ठीक है जी। तो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट, और ये जो अपनी 162 CrPC की जो स्टेटमेंट होती है ना, इसको यूज किया जाता है अपना एक्यूज के द्वारा। एक्यूज के द्वारा अगर यूज करा जा रहा है तो उसको कॉन्ट्रडिक्शन के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, या अगर मान लेते हैं कि प्रोसिक्यूशन अपना विटनेस लेके आया, प्रोसिक्यूशन साहब अपना एक विटनेस लेके आए, ठीक है, प्रोसिक्यूशन के सामने तो विटनेस ने बोला था कि हाँ जी भाई मैंने सब देखा है, मैंने अक्यूज को देखा है, अक्यूज ने मेरी आंखों के आगे मर्डर करा था विक्टिम का, मैंने देखा है सब कुछ, ठीक है। अब प्रोसिक्यूशन ने बोला भाई कोर्ट के आगे बात, कोर्ट के सामने बात बोल दोगे ना? हाँ हाँ जैसा मैं बोल दूंगा। अब प्रोसिक्यूशन विटनेस अपना कोर्ट के आगे खड़ा हुआ, जैसा मैं तो जानता ही नहीं अक्यूज कौन था, जैसा मैंने तो देखा ही नहीं कुछ क्या हुआ था, मैं तो कुछ भी नहीं जानता हूं, तो एकदम पलट गया। यानी कि जब कोई विटनेस अपना पलट जाता है इसको बोलते हैं हॉस्टाइल विटनेस, इसको बोलते हैं हॉस्टाइल विटनेस। तो अब ये स्टेटमेंट अगर पुलिस के आगे भी दी गई होगी तो during the course of the investigation, तो ऐसी स्टेटमेंट को भी जो विटनेस के द्वारा अपनी दी जा रही है तो अंडर section 162 के आधार पर इसको मानते हुए प्रोसिक्यूशन अपने खुद के विटनेस को कोर्ट की परमिशन लेने के बाद में क्रॉस एग्जामिन कर सकता है। ये बहुत ही ज्यादा गहरी बात है, याद रखना मेरी बात। अगर कानून की अगर आपने ढंग से पढ़ा होगा, CrPC क्रिमिनल लॉ अगर आपने ढंग से पढ़ा होगा, तब आप मेरी ये गहराई वाली बात समझ पा रहे होंगे कि अगर कोई भी विटनेस जो कि प्रोसिक्यूशन विटनेस होता है और वो हॉस्टाइल हो जाता है, दल बदलू हो जाता है, उस केस में प्रोसिक्यूशन विटनेस अपने खुद के विटनेस का क्रॉस एग्जामिन कर सकता है कोर्ट की परमिशन लेने के बाद में, याद रखना। हालांकि प्रोसिक्यूशन विटनेस का क्रॉस एग्जामिनेशन तो डिफेंस काउंसिल करेगा ना, ठीक है, बट यहां पे प्रोसिक्यूशन विटनेस का पीपी साहब अपने खुद के विटनेस का क्रॉस एग्जामिन कर सकते हैं। कब? अगर वो हॉस्टाइल हो जाता है कोर्ट की परमिशन लेने के बाद में। तो इसलिए honourable Supreme Court of India ने इस केस के अंदर ये बात क्लैरिफाई करी कि एक बारी FIR दर्ज, जो सबसे पहले इंफॉर्मेशन के आधार पर FIR दर्ज नहीं करी गई, बाद में करी गई, डिस्कशन वगैरह पूरी कहानी पूरी खिचड़ी पकाने के बाद में उसको FIR नहीं बोला जाएगा, बल्कि उसको वो स्टेटमेंट बोला जाएगा ड्यूरिंग जो रिकॉर्ड करी गई है during the course of the investigation under section 162 of the CrPC से ये हिट करेगी, उसी को माना जाएगा। इसका इस्तेमाल केवल कॉन्ट्रडिक्शन के लिए किया जाएगा, बात खत्म। तो ये honourable Supreme Court of India के सामने क्लैरिफाई करा गया। तो I hope आपको ये जो जजमेंट है ये पसंद आया होगा, 2024 में बोला ये, हालांकि पहले भी बहुत सारे जजमेंट है, इस बात को क्लैरिफाई करने के लिए कोई नई बात नहीं है, रीइटरेट ही करा गया है, ठीक है, बट लेटेस्ट जजमेंट है तो एग्जामिनर आपको लेटेस्ट जजमेंट के ऊपर ही मेंस judiciary exams के अंदर आपको पकड़ेगा, आपकी गर्दन पकड़ेगा, ठीक है। तो इसलिए ये जजमेंट मेरे को लगता है कि आपको पता होना चाहिए। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करना है चैनल को। साथ ही में आपको पता है या पता होना चाहिए कि हम जो है एक ऑफर लेकर आए हुए हैं, 50% डिस्काउंट आपको मिलेगा हमारे सारे के सारे बैचेस के ऊपर। एप्लीकेशन डाउनलोड कर लो Smart & Legal Guidance के लिए। और दूसरी बात, हम जो है अपना एक नया बैच लेकर आ रहे हैं भारतीय साक्ष्य अधिनियम का, जो कि 20 अगस्त से हमारा स्टार्ट हो रहा है। तो अगर आप लोग बैच के अंदर एनरोल्ड होना चाहते हो, 50% डिस्काउंट अवेलेबल करवाना चाहते हो, तो एप्लीकेशन डाउनलोड कर लो। सारे के सारे लिंक्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर अवेलेबल है। अगर मन में जरा सी भी क्वेरी है, एप्लीकेशन डाउनलोड करके मैसेज चैट बॉक्स है, वहां पे मैसेज भेजो, डायरेक्ट आप वहां पे सारी क्वेरीज अपनी सॉल्व कर सकते हो। बैचेस के रिगार्डिंग कोई भी क्वेरी होगी आप वहां पे सॉल्व कर सकते हो। बाकी अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thank you, धन्यवाद।